ईवीएम मामले में इंडिया गठबंधन के सामने झुक गया चुनाव आयोग। दोस्तों, इंडिया गठबंधन की ताकत आज चुनाव आयोग और नरेंद्र मोदी को घुटने टेकने पर मजबूर कर रही है। इससे पहले अगर आप भी Rahul Gandhi और Congress पार्टी को सपोर्ट करते हो तो कमेंट बॉक्स में I support Rahul Gandhi ज़रूर लिखिए। क्योंकि दोस्तों, आपको बता दें कि हरियाणा चुनाव की शिकायतें कई बार Congress ने चुनाव आयोग से की है और सुप्रीम कोर्ट से भी की है। और यहाँ तक कि इंडिया गठबंधन ने कहा है कि जब तक 20 सीटों पर क्लियर नहीं हो जाएगा कि धांधली हुई है या नहीं हुई है तो अगले राज्य झारखंड, महाराष्ट्र में चुनाव नहीं होने देंगे। आप सभी को पता है झारखंड, महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, लेकिन इंडिया गठबंधन ने कहा है कि पहले हरियाणा का मामला क्लियर कीजिए। चुनाव आयोग से कहा है कि पहले हरियाणा का मामला क्लियर कर दीजिए। पहले बताइए कि हरियाणा में धांधली हुई या फिर नहीं हुई, ये सब आप चुनाव आयोग को बताना पड़ेगा। हमारे सवालों का जवाब दीजिए। 20 मशीनें खराब पाई गई थी और निन्यानवे परसेंट चार्जिंग पाई गई थी उसका, ये क्लियर कीजिए पहले, फिर आगे चुनाव कराइए। यानी पहले हरियाणा का जो मामला है वो 20 सीटों वाला, वो उसको क्लियर कीजिए। दोस्तों, अभी तक चुनाव आयोग, सुप्रीम कोर्ट ये नहीं चाहता था कि हरियाणा के 20 सीटों पर दोबारा से कोई जांच हो, लेकिन दोस्तों अब पूरा क्लियर हो गया है। चुनाव आयोग का बयान सामने आया है, जहां पर चुनाव आयोग ने साफ साफ कहा है कि ठीक है, हम आपकी बात मानेंगे, हम जांच कराएंगे। जरा देखिए दोस्तों, आप जागरण की ये रिपोर्ट देखिए सामने आई है। अब लिखा है कि महाराष्ट्र और झारखंड चुनाव से पहले ईवीएम की अग्नि परीक्षा से उठेगा पर्दा, इलेक्शन कमीशन जारी करेगा रिपोर्ट। चुनाव आयोग ने कहा है कि हम सारे का जवाब देंगे। सभी 20 सीटों पर जांच पूरी हो गई, इसी हफ्ते रिपोर्ट भी आ सकती है। हरियाणा विधानसभा चुनाव के दौरान उठाए गए थे सवाल दोस्तों, और वाजिब हर बार सवाल खड़े होते हैं ईवीएम के ऊपर, और इसी तरह हरियाणा विधानसभा में भी सवाल खड़े हुए थे। Congress पार्टी और इंडिया गठबंधन के जो नेता थे उन्होंने शिकायतें दर्ज कराई थी, क्योंकि चुनाव आयोग ने कहा था 20 सीटों पर जांच हो गई है, लेकिन दोस्तों रिजल्ट अब अभी तक नहीं निकला है उसका, और अभी बाहर नहीं आया रिजल्ट। आप मान लो मोटा मोटी तो कि अभी रिजल्ट बाहर नहीं आया है, और उम्मीद की जा रही है जल्दी बाहर आ जाएगा, क्योंकि जांच तो हो गई है, चुनाव आयोग भी है। हरियाणा विधानसभा के दौरान Congress और इंडिया गठबंधन के नेताओं ने उस पर सवाल उठाए थे। आप देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, हरियाणा के बाद महाराष्ट्र और झारखंड के विधानसभा चुनाव में ईवीएम पर किसी तरह के नए आरोप न लगे, इसको लेकर चुनाव आयोग भी इसको लेकर सतर्क है। और दोस्तों दोनों ही राज्यों के चुनाव से पहले ईवीएम पर हरियाणा चुनाव के दौरान लगाए आरोपों से पर्दा उठाने की तैयारी की जा रही है, और इसे लेकर जांच लगभग पूरी हो गई है। और दोस्तों ईवीएम पर चुनाव आयोग सख्त भी माना जा रहा है अब की बार दोस्तों, और हो सकता है इसी सप्ताह चुनाव आयोग ईवीएम पर लगे आरोपों को लेकर अपनी रिपोर्ट भी जारी कर सकता है। हालांकि दोस्तों अब तक से जुड़े आरोपों पर चुनाव आयोग उतना सक्रिय नहीं दिखता था, लेकिन दोस्तों पिछले कुछ चुनावों से ईवीएम पर जो आरोप लग रहे थे, चुनाव आयोग पर आरोप लग रहे थे, उन दाग को धोने का काम कर रहे हैं। अब चुनाव आयोग जागा है। Congress पार्टी के नेता, इंडिया गठबंधन के नेताओं ने सवाल उठाए थे, तब चुनाव आयोग जाग रहा है दोस्तों, जिसकी वजह से अब शायद राजीव कुमार का जमीर जाग गया है और उन्होंने 20 सीटों की जांच करवा दी है। शायद इसी सप्ताह उसकी रिपोर्ट सामने आ जाएगी और पूरा खुलासा हो जाएगा आखिरकार बैटरी निन्यानवे परसेंट चार्ज कैसी पाई गई थी। कुल मिलाकर बात यह है कि महाराष्ट्र झारखंड चुनाव से पहले ईवीएम की अग्नि परीक्षा होगी। अगर ईवीएम अग्नि परीक्षा में पास हो जाती है तो आगे चुनाव भी होगा, नहीं तो शायद अब बैलेट पेपर की तरफ हमारे को बढ़ना पड़ेगा एक बार फिर से।